गुम है किसी के प्यार में। आप देखने वाले हैं कि सभी रजत, आकाशा, शशांक और अर्श, ये सभी लोग एक ही इवेंट में मिलने वाले हैं, जहाँ पर रजत के साथ सुमन भी आई है, जो कि सई की देखभाल करेगी और सुमन के साथ रजत की माँ रजत की शादी कराना चाहती है। और यहाँ पर एक ट्विस्ट आपको ये देखने को मिलेगा कि शशांक और सुमन एक दूसरे को पहले से ही जानते हैं, इनका भी एक अतीत रह चुका है। जैसे कि आपने देखा कि सभी की शशांक के साथ कल सगाई होने वाली है, तो इस इवेंट में कुछ ऐसा होगा जिससे सभी शशांक के साथ शादी करने के लिए मना कर देगी। और वहीं पर सई अपनी माँ आकाशा को देखती है और आकाशा भी जब सई को देखती है तो उसकी ममता जाग जाती है और वो उसके पास आना चाहती है, लेकिन रजत सई और आकाशा को मिलने नहीं देता, जिसे देखकर सभी को थोड़ा अजीब लगता है। और सभी अब रजत का अतीत जानना चाहती है कि आखिर क्यों रजत की पत्नी ने उसको छोड़ा। तो कहानी में अभी बहुत सारे ट्विस्ट आने वाले हैं। आप लोगों को क्या लग रहा है कमेंट करके बताएं।